इसराइली प्रधान मंत्री बेंजाइम नेत नयाहू के साथ बुधवार को बड़ा हाथसा होते होते बच लिया जब एक जन सभा को संबोधित कर रहे थे तभी खवर लगी कि गाजा पट्टी की तरफ से एक मिसाइल दागी गई है जो आस पास ही गिर सकती है तुरंत ही बें जाइन स्थानिये चुनावों के लिए एशकेलन में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे समाचार एजनसी के मताबिक गाजा पट्टी की ओर से छोड़ी गई मिसाइल का निशाना एशकेलन शहर का था जो की फिलिस्तानी इलाके से सिर्फ 12 किलोमेटर की दूरी पर ही है हाला कि इस मिसाइल को इसराइल ने अपने आईरें डॉम एयर डिफेंस इंटर स्पेर्टस से मार गिराया हाला कि अभी तक गाजा की ओर से इस बात की पुष्ची नहीं की गई है कि ये हमला उनकी ओर से था बता दे कि अभी गाजा पर हमास इसलाइमिस्ट का कब्जा है ज ऐसा कि बेंजामाईन नेतनियाहू चुनावी सभा को संबोधित करने पहुचे तो कुछ ही देर के बाद वहाँ सायरन वजना शुरू हो गया जो की मिसाइल आने का अलार्म था सितंबर के बाद से ऐसा दूसरी बार हुआ है जब बेंजामाईन नेतनियाहू को इस तरह किसी सावजनी कारे करम से सुरुक्षित निकाला गया जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और जे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्पाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइग, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाण